आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ दिश्पर यो दुबई में चिकन नहारी आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी चिकन नहारी चले बिस्मिल्लाय रह्मान नहारी पड़के मैं आपको इंग्रेडियंट्स बताती हूँ नमक आदा चाय का चमच लाल मेच छोटा चाय क चमच एक चाय का चमच पिसाहवा धनिया दो चमच बेसन दो चमच आड़्टा वन फोर्थी स्पून जो है वो हल्दी है एक टेबल स्पून भरके लसन अतरक का पेस्ट आदा कप करीबन एग मीडियम प्यास यह है इसको आप वैसे भी ब्राउन कर सकते हैं तड़के में मे अधा कप लिए है आदी प्याली आपने यह दही की लेनी है और यह निहारी मिसाला है इसकी रेसिपी में ज़दी आपके साथ शेयर करूंगी दो टेबल स्पून भरके निहारी मिसाला और यह एक चिकन है इसके मैं बारा पीस करवाई है यह करीबन मैं आदा कप जो है नह दाल रही हूं ऑई ठीक है सही है यह देखे लेसा नद्रक का थोड़ा सा कलर आ गया है अब हम इसमें यह चिकन अग करेंगे यह देखे मैंने चिकन अग कर दिया है चिकन को इसमें अच्छी तरह आपने बूल देना है झृण जब चिकन अच्छी तरह इसमें लसन अधरत में प्राय हो जएगा उससे अग्ला स्ट्विर मैं आपको बताती हूं क्या करना है यह देखें चिकन हमारा बून चुका है ठीक है यह देखें इसको अच्छी तरह से यह आपने बूलेने ले थे फिर आपने इसमें मसा तुस्का धनिया, खल्दी, और यह हमने अड़ सब्दिया, निहारी मिसाला, यह मेरा अपना निहारी मिसाला है, आप किसी भी ब्रेंड का बजार्टी ये सकतीगे, इसकी रेस्पी में आपके साथ जल शियर काप दोंगे, मैं खुद बना के डालती हूँ, आप किसी ब्रेंड करें आपके साज़्स, आप मंधाने अच्छाउय, अब दही आपके कर देगे, यह देखे, ये दही मैंने डाल दिया है, साथ ही अब मैं ये त्राइड अनियन भी डाल दोंगी, आप इसको थोड़ा सा भाब तेकिन, तो पका आके न, इसकी बनाई करनी है और फिर मैं आपको इससे अगना स्टेप बताती हूँ इस चुले पर मैंने उसको स्टीम में पकने के लिए रख दिया कि दही के पानी में वह प्याज और वह अची तरह होजे यह मैंने जो आपको दो चबमच बेसन के दिखाए थे अब आपने इन दो चबमच बेसन को न भूनना है लोग कच्छा आटा डाल दिते हैं मैं नहीं डालती हूँ वेसन और आटे से टेस्ट बहुत अच्छा आता है अगर आप इसको भून के डाले तो बून किया है यह आटा बेसन में मिक्स कर दे लगी हूँ अगर आप इसको न भूनना है यह ऐसे मिक्स कर लेना है बून के आपने ठीक है यह करीबन एक प्याली बन जाए ठीक है यह देखे यह देखे यह मसाला चीपरा बून गया अब आप इसमें यह पानी आट करना है पानी जादा आट करेंगे यह नहारी ने पकना भी आप इसमें डाल दिया है और यह मैंने अब इसमें बेसन और आटे का गुहल डालने लगी जाए इसमें लंब्स की बने देने कि देखें कितने अच्छा है मिक्स हुआ है अब आटे डालेंगे ना तो उसकी स्मेल बहुत होगी बुनाव आटे डालेंगे एक तो पक जल दे जाएगा और दूसरा उसकी स्मेल भी नहीं आएगी अब आपने इसमें यह इसता हिसता डाल देगा अच्छा अब मैं यह और पानी इसमें एड़ किया है ताकि वह मिक्सर जो नीचे रह गया था वह भी अच्छी तरह बीच में चला जाए अब आपने एक दो बाले चिकन को इसमें पकाना है उसके बार आपने वह चिकन जो है ना बाहर निकाले में क्योंकि आटा पकने में अब छोगे तरह थे हैं तो चिकन टूट जाए का सारा रहा जारा। जो दो बालों के बार आप अपने देगे तरह एकर ज़िए अपगे बालत निकालेगे उसके बार आप जी पकने देगे च्छिपने डेंगे कि यह नी जिख देता के जईकान निग करते हैं ठीकल भी त अब यह पानी जो है आपने अच्छी तरह पका ले तो पकना है तो पकना है तो निकालना इसको यह देखें चिकन की बोटियां हम निकाल देंगे जब यह पक्के गाड़ी हो जेगी न तो फिर हम समी थोड़ा यह चिकन डाल के पका देखें हांडी यह देखें अलहमदुलिल्ला कात पके कैसे नहारी हो गई है यह देखें अब अब मैं इसमें चिकन आड़ करोंगे चिकन आड़ करके इसको थोड़ा पकाएंगे चिक है और फिर हम इसके ओपर थोड़ी सी चिटिंग करेंगे हम इसको लगाएंगे देशी घी का तड़का यह देखें यह देखें यह माशालला अलहमदुलिल्ला यह देखें कि कैसी कंस्सिस्टेंशी इच्छी आगी अब मैं इसको डिश्ड़ करके दिखाती हूँ आपको ठीक है पहले मैं इसको तड़का लगाऊंगी फिर मैं डिश्ड़ः ठीक है यह मैंने देशी घी डाला है यह जैसे इतना प्ःण करते है ना ढालएं उपर से प्यास का तर्टा लगाओंगी, तर्टा लगाएंगे मैं आपको पाइनल लूप डिशॉउक दर्टे द्थाथी जिए यह देखें यह एक मीडियम प्यास था मैंने उसको भारी बरी घ्ट लिया था और इसको डेसी घी में मैंने यह ब्राउन करके उपद इसका दर्का लगा नहारी नहारी तियार है बस इसको पांच मिनट के लिए आपने पांच से दस मिनट ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम आपने दम देना है ठीक है बिल्कूल देनी आज पर ताकि इसका ये अच्छा सा कलर आ जाए अब मैं डिशॉट करती हम अलहमदलिल्ला जी ये देखे मैं डि करें सब्सक्राइब करें और मुझे अपनी दुआ में बहुत बहुत याद लेकिया अल्ला हाफिज